Hello hi guys, welcome back to my channel. देखो ये ना आज ही अभी अभी ये वो हुआ है, रिलीज़ हुआ है DGME की साइट पे ये वाला, ठीक है, आज ही हुआ है, मतलब आज इन द सेंस कि रात को हुआ था आठ बजे, आठ बजे इन द सेंस आठ बजे भी नहीं बोलूँगी मैं, कल हुआ है, ठीक है। तो सॉरी मैं थोड़ा बोल पा रही हूँ। अभी देखो अभी होगा क्या, इसमें क्या क्या लिखा है मैं वो सब कुछ का आपको बता दे रही कि क्या क्या लिखा हुआ है इसमें। पहले लिखा है nursing 2022 की ऑनलाइन काउंसलिंग शासक द्वारा नामित तकनीकी संस्था राज्य सूचना केंद्र आई जो आई वो है ना N I C Indian Indian nursing Indian counselling, ठीक है, एन आई सी, ठीक है, के सहयोग से महानिदेशक शिक्षा शास्त्र चिकित्सा शिक्षा एवं प्रशिक्षण प्रशिक्षण उत्तर प्रदेश द्वारा कराई जा रही है, ठीक है। किसी भी अनाधिकृत संस्था व्यक्ति के स्तर पर लिए गए प्रवेश पूर्ण रूप से अवैध है, जिसका उत्तरदायित्व चिकित्सा शिक्षा एवं शिक्षण उत्तर प्रदेश का नहीं होगा। अब देखो ये कह रहे हैं अगर आप डायरेक्ट एडमिशन किसी भी कॉलेज में लेते हैं, ठीक है, तो वो अवैध माना जाएगा। अगर उसके बाद में अगर आप पकड़े गए तो वो हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी, ऐसा कह रहे हैं इसमें, ठीक है। तो आपको डायरेक्ट एडमिशन नहीं, नहीं, नहीं लेना है, कहीं भी लेना है, किसी भी कॉलेज में लेना है, इवन प्राइवेट हो या फिर गवर्नमेंट हो, आप काउंसलिंग के थ्रू ही एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट ये हो गया। उसके बाद किसी भी अनाधिकृत संस्था, मतलब जो इंस्टीट्यूट होता है वो व्यक्ति अथवा स्वयं के स्तर पर लिए गए समस्त प्रवेश पूर्ण रूप से अवैध माने जाएंगे। यदि भविष्य ऐसे अनाधिकृत प्रवेश के संबंध में इस कार्यक्रम को, इस कार्यालय को कोई शिकायत प्राप्त होती है तो उसका पूर्ण संपूर्ण जो दायित्व होगा, उत्तरदायित्व अभ्यर्थी के स्वयं का होगा, ठीक है, जिस पर विभाग की कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। मतलब वो कह रहे हैं अगर आप ऐसा एडमिशन ले रहे हो, कहीं भी डायरेक्ट एडमिशन ले रहे हो किसी भी इंस्टीट्यूट में या फिर किसी भी कॉलेज में या फिर किसी व्यक्ति के थ्रू या स्वयं आप ले रहे हो किसी भी इंस्टीट्यूट में एडमिशन, तो अगर आपने वो एडमिशन लिया तो आगे चल के अगर उन्होंने पकड़ लिया भविष्य में कभी आपका एडमिशन कि आप डायरेक्ट एडमिशन के थ्रू आए हो, तो सरकार की या फिर उत्तर प्रदेश की जो सरकार है उसका कोई दायित्व तो नहीं होगा, आप खुद ही उसके जिम्मेदार होंगे, ठीक है। उसके बाद में देखो प्रथम चक्र की <clears throat> प्रथम चक्र की काउंसलिंग हेतु निर्धारित समय सारणी के अनुसार अभ्यर्थी द्वारा राजकीय निजी क्षेत्र के nursing कॉलेज में संचालित BSc nursing, post BSc nursing, MSc nursing की सीटों पर प्रवेश हेतु वरीयता के आधार पर ऑनलाइन चॉइस फिलिंग भरी जाएगी, ठीक है। फिर अभ्यर्थी द्वारा उन्हीं कॉलेजों की चॉइस फिलिंग भरी जाए जिनमें प्रवेश हेतु वह इच्छुक हैं, ठीक है। ऑनलाइन चॉइस फिलिंग की कोई सीमा निर्धारित नहीं है, ठीक है। अब देखो जो प्रथम चक्र की काउंसलिंग होगी समय सारणी के अनुसार, जो समय सारणी आई थी अभी शेड्यूल आया था, वो अभ्यर्थी द्वारा राजकीय निजी क्षेत्र के nursing कॉलेजों में, जैसे ये पोस्ट BSc nursing आधारित, उन्हीं पे आधारित चॉइस फिलिंग भरी जाएगी, ठीक है। और कॉलेज में जो वही कॉलेज भरें आप जिनमें आप इच्छुक हैं जाने के लिए, ठीक है, उन्हीं कॉलेज को आप फिल करें। उसके बाद में चॉइस फिलिंग की कोई भी सीमा निर्धारित नहीं है, आप कितने भी कॉलेज को फिल कर सकते हो, ठीक है, आप कितने भी कॉलेज हों उन्हें फिल कर सकते हो। फिर आगे देखते हैं हम, आगे कह रहा है, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है। देखिए, ऑनलाइन चॉइस फिलिंग के पश्चात, ऑनलाइन चॉइस फिलिंग के पश्चात चॉइस लॉक करना अनिवार्य है। जैसे अगर आप ऑनलाइन चॉइस फिलिंग कर लिया उसके बाद में आपको लॉक करना अनिवार्य है। चॉइस लॉक न करने हो न होने की स्थिति में अभ्यर्थी आवंटन प्रक्रिया में स्वतः ही बाहर हो जाएगा। अब जैसे आपका अलॉटमेंट, वो आवंटन कह रही हूँ, अलॉटमेंट कह रही हूँ, जैसे ही अगर आपने एक बार चॉइस फिलिंग कर ली है उसके बाद में आपको मेक श्योर होना है, मेक श्योर होना है कि आपने लॉक कर दिया या नहीं कर दिया है। अगर आपने लॉक नहीं किया तो आप काउंसलिंग की प्रक्रिया से बाहर हो जाएंगे, ठीक है, ध्यान रखना ये चीज़। तो ये वाली जो लाइन है वो उन्होंने भी हाईलाइट की है और मैं भी हाईलाइट कर दे रही हूँ ये वाली, ठीक है। उसके बाद में देखो, अभ्यर्थी को सीट आवंटित के पश्चात आवंटित कॉलेज में व्यक्तिगत रूप से उपस्थित शिक्षण शुल्क जमा कर प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण की जाएगी। अब देखो, ये बोल रहे हैं अभ्यर्थी के जब सीट आवंटन होता है, हमारा सीट अलॉटमेंट होता है के पश्चात जो आवंटन कॉलेज में होता है व्यक्तिगत रूप से उसमें शिक्षण जो शुल्क होती है वो जमा प्रवेश करना पूर्ण रूप से की जाएगी। फिर आगे पॉइंट है, ऐसे अभ्यर्थी जिनको प्रथम चक्र की काउंसलिंग से आवंटन प्राप्त कर प्रवेश में लिया जाएगा और वह द्वितीय चक्र की काउंसलिंग में रिफ्यूजल हेतु इच्छुक हैं। जैसे अगर आपने प्रथम चक्र में आवंटन प्राप्त कर लिया, मतलब अलॉटमेंट प्राप्त कर लिया है और वो द्वितीय चक्र में दोबारा से करना चाहते हैं, पुनः आवंटन करना चाहते हैं, इन द सेंस कि आप फेरबदल करना चाहते हो, दोबारा से आप वो करना चाहते हो, काउंसलिंग करवाना चाहते हो अपनी सेकंड काउंसलिंग, ठीक है, तो वो भी करवा सकता है वो। ऐसे अभ्यर्थी कॉलेज की सिक्योरिटी, हॉस्टल एवं विविध शुल्क, जो भी जो शुल्क होता है, द्वितीय चक्र की काउंसलिंग संपन्न होने के पश्चात संबंधित कॉलेज में रिपोर्ट करते हुए जमा की जाएगी, ठीक है। जैसे अगर दो आपने दूसरी काउंसलिंग करवाई है तो अपना सिक्योरिटी फीस, हॉस्टल, विविध शुल्क द्वितीय चक्र की काउंसलिंग के पश्चात ये रिपोर्ट किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में देखो आगे का पॉइंट है कि <clears throat> प्रथम चक्र की काउंसलिंग से आवंटन प्राप्त अभ्यर्थी यदि प्रवेश नहीं लेता है तो उसके द्वारा जमा की गई जो धरोहर धनराशि जब्त कर ली जाएगी, ठीक है। ऐसे अभ्यर्थी जो द्वितीय चक्र की काउंसलिंग, द्वितीय चक्र की काउंसलिंग, द्वितीय चक्र की काउंसलिंग की तरह, एक मिनट, हाँ की काउंसलिंग में प्रतिभाग करना चाहते हैं तो वह पाँच हज़ार रुपये जो हैं धनोहर धनराशि पुनः जमा कर काउंसलिंग में प्रतिभाग कर सकते हैं, ठीक है। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को शासन द्वारा जारी दिया जो निर्देशकों के अनुरूप आरक्षण प्रदान किया जाएगा। जैसे जो भी आपने सन उन्होंने दिया है उसके द्वारा आरक्षित वर्ग के जो अभ्यर्थी हैं उन्हें दिशा निर्देशों के अनुरूप आरक्षण प्रदान किया जाएगा, ठीक है। अटल बिहारी वाजपेयी एवं KGMU लखनऊ द्वारा निर्मित प्रवेश परीक्षा 2022 हेतु जारी ब्रोचर, जो उनका ब्रोचर है, में निहित दिशा निर्देश काउंसलिंग में लागू होंगे। जो आपको ब्रोचर दिया हुआ है उसके अनुसार ही सारे जो काउंसलिंग में दिशा निर्देश हैं वो उसी ब्रोचर के द्वारा ही लागू होंगे, ठीक है। उसके बाद में ब्रोचर के अनुसार उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़ा वर्ग, जैसे जो अदर बैकवर्ड कास्ट होती है वो, एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग जो ईडब्ल्यूएस वाले होते हैं का प्रमाण पत्र एक जनवरी 2022 अथवा उसके पश्चात का बना होना चाहिए, अन्यथा की स्थिति में उनके प्रवेश में विचार नहीं किया जाएगा। अब देखो यहाँ पे देखो वो हर वक्त चेंज करते रहते हैं। पहले बोल रहे थे प्रमाण पत्र आपका होना चाहिए कितना, वन अप्रैल 2022 के बाद का होना चाहिए, और अब बोल रहे हैं वो कि अगर आपका एक जनवरी 2022 के बाद का भी है वो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं होगी उसमें, लेकिन उससे पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। मेक श्योर करना है इस बात को, ठीक है। मैं यहाँ पे हाईलाइट कर दे रही हूँ जी, ठीक है। ये वाली चीज़ आप जरूर देखना। फिर आगे देखेंगे, राजकीय क्षेत्र की सीटों हेतु उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी को अर्ह होंगी। वैसे राजकीय क्षेत्र की जो सीटें होती हैं उनके जो मूल निवासी हैं उत्तर प्रदेश राज्य के मूल निवासी ही अर्ह होंगे, मतलब वो माने जाएंगे, वही माने जाएंगे, वही डिपेंड करेंगे, ठीक है। उसके बाद में nursing जो काउंसलिंग है 2022 में दिव्यांगता, आपको बताइए, प्रमाण पत्र उत्तर प्रदेश के राजकीय मेडिकल कॉलेजों, संस्थानों या फिर महाविद्यालयों में गठित मेडिकल बोर्ड द्वारा जारी प्रमाण पत्र ही माने होंगे, मान्य होंगे, ठीक है। उसके बाद में देखिए देखिए मान्य होंगे। फिर देखो, निजी क्षेत्र के nursing कॉलेजों की सीट हेतु उत्तर प्रदेश राज्य सहित अन्य प्रदेश के निवासी भी अर्ह होंगे, बशर्ते उनके द्वारा प्रवेश परीक्षा में प्रतिभाग किया हो और अर्ह हों। मतलब देखो वो कह रहे हैं अगर निजी क्षेत्र के जो काउंसलिंग nursing कॉलेजेस हैं की सीटों हेतु उत्तर प्रदेश राज्य सहित अन्य प्रदेश के जो निवासी हैं वो भी अर्ह होंगे, लेकिन उनको एक कंडीशन है कि उन्होंने जो परीक्षा हुई थी उसमें प्रतिभाग किया हो, प्रतिभाग मतलब परीक्षा में वो बैठे हों तभी वो मान्य होंगे, अदरवाइज़ नहीं होंगे। जैसे अगर दूसरी स्टेट का भी कोई कॉलेज बच्चा लेना चाहता है एडमिशन तो उसने मेक श्योर कि उसने टेस्ट दिया हो, कौन सा वाला, थर्टी फर्स्ट जुलाई में जो टेस्ट हुआ था Bsc Nursing के लिए वो, ठीक है। उसके बाद में निजी क्षेत्र के सभी nursing कॉलेज अपनी वेबसाइट पर शुल्क व अन्य मदों में लिए जाने वाली धनराशि का विवरण कॉलेज की वेबसाइट पर प्रदर्शित करेंगे। और देखो निजी क्षेत्र के जो काउंसलिंग है उसमें जो शुल्क लेंगे वो अन्य मदों में लिए जाने वाली जो धनराशि होगी वो कॉलेज की जो वेबसाइट है उसी पर प्रदर्शित किए जाएंगे। फिर अन्य महत्वपूर्ण सूचना एवं विस्तृत विवरण वेबसाइट जो वो ये है जो आपको मैंने बताया है, nursing dot U P S D C dot G O V dot I N, ठीक है। फिर सेकंड कौन सी काउंसलिंग है वो है वेबसाइट है U P NEET dot G O V dot I N. और फिर दूसरी तीसरी है DGME, वो तो आपको पता ही है, पर देखी जा सकती है। फिर काउंसलिंग जो nursing counselling के संबंध में किसी भी प्रकार की समस्या शिकायत हेतु विभागीय ईमेल जो nursing counselling यूपी, ठीक है, at the rate Gmail dot com पर संपर्क करें कर सकते हैं। तो आज का ये ब्रोचर है, आप पढ़ लो ध्यान से अच्छे से। ब्रोचर नहीं बोल सकती मैं, मतलब उनकी एक गाइडेंस है, तो आप उसे पढ़ लोगे तो आप डेफिनेटली आपको पढ़ना चाहिए, क्योंकि आपके सारे डाउट हैं वो ख़त्म हो जाएंगे इसके बाद में, ठीक है। और कोई भी डाउट हो तो मुझे बताना ज़रूर कि मैं कौन दीदी आपको यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे क्या होगा, तो मैं ज़रूर बता दूँगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much for watching and keep growing, keep hustling, bye.